Scour का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Scour का इस्तेमाल नाउन और वर्ब दोनों तरीके से किया जा सकता है। नाउन के रूप में Scour का अर्थ होता है सफाई, अतिसार या परिमार्जन। वर्ब के रूप में Scour का अर्थ होता है गहरा निशान बनाना, अपर्दन करना, रगड़ कर साफ करना, घूमना, चमकाना, घिसना, साफ करना, रगड़ना, झाड़ना, मांझना, स्वच्छ करना, छान मारना, पेट साफ करना, तेज़ दौड़ना या बारीकी से देखना। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि मैंने गंदे फर्श को एक अच्छा परिमार्जन दिया या रगड़ कर साफ किया, तो आप कहेंगे I gave the dirty floor a good scour. I gave the dirty floor a good scour. या अगर आप ये कहना चाहें कि सफाई करने वाली महिला ने उसे अच्छी तरह से साफ किया, तो आप कहेंगे the cleaning lady gave it a good scour. The cleaning lady gave it a good scour.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।